हाय एवरीवन आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। सो कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। सो गाइज़ आज का ब्लॉग होने वाला है कि cosmeticshop में ladies undergarments की वैरायटी कैसे बनाएँ। जब हम नई नई cosmeticshop खोलते हैं तो हमें समझ नहीं आता कि कौन कौन से नंबर रखें और किस टाइप के रखें और कैसे वैरायटी बनाएँ। तो आज का पूरा वीडियो ladiesundergarments के बारे में होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर आप नई cosmeticshop खोलना चाह रहे हो और उसमें ladiesgarments भी रखना चाह रहे हो तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएँगे कि किस किस टाइप के रखे हैं।
तो आज
आज के ब्लॉग में मैं आपको दिखाऊँगी कि मैंने अपने cosmeticshop में किस टाइप के गारमेंट रखे हैं और कैसे वैरायटी बना रखी है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक जरूर देखना। गाइस अगर चैनल पर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करना। तो चलो चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले तो मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने अपने शॉप में गारमेंट का अलग सेक्शन बना रखा है इस तरीके से, और इसमें नंबर के अकॉर्डिंग मैंने रखे हुए हैं, आप देख सकते हैं। तो ये पूरा सेक्शन गारमेंट का ही है। इससे एक तो शॉप अच्छी भी लगती है, अगर अरेंज करके अच्छे से रखे रहें तो शॉप भी अच्छी लगती है और कस्टमर को दिखाने में भी हमें काफ़ी सावधानी रहती है। तो गाइज मैंने अपनी शॉप में 28 नंबर से लेके 44 नंबर तक की ब्रा रखी हैं और पैंटियों के भी सारे नंबर रखे हैं, जो भी एक्सेल डबल एक्सेल तक जो भी आती हैं तो सारे नंबर रखे हुए हैं। तो आप देख सकते हो जैसे 30 नंबर की है, 30 नंबर की जितनी भी वैरायटी है मैंने एक साथ लगा रखी है। 32 नंबर की जितनी वैरायटी है वो एक साथ, और आप देख सकते हो ये सारे 34 नंबर के हैं, 36 नंबर के, और जो 36 के बाद 38 40 आते हैं उसमें मेरे पास ज़्यादा वैरायटी नहीं है क्योंकि 36 के बाद जो नंबर होते हैं ये थोड़ा कम बिकते हैं। तो इसका मैंने एक एक या दो दो बॉक्स रखे हुए हैं बस, और 36 तक मेरे पे चार चार पाँच पाँच टाइप की ब्रा रखी हुई है। ऐसे सारे नंबर एक साथ रखने पर क्या होता है कि जब कोई कस्टमर आता है तो हमें बीच-बीच में देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर कोई 30 नंबर की मांग रहा है तो 30 नंबर के सारे बॉक्स निकाल के दिखाने के लिए हमें आसानी रहती है। तो आपको इससे थोड़ा आइडिया मिल गया होगा। और ये ऊपर जो है ये सारी स्पोर्ट्स ब्रा हैं और इसमें 28, 30, 32 तक मैंने वैरायटी रखी हुई है। अभी मेरे पे 34 ख़त्म हो रखा है तो वो अभी नहीं है। और वैसे मैं थ-, 28 से लेके 34 तक की स्पोर्ट्स ब्रा रखती हूँ। और ये जो भी हैं ये सारे पैडेड ब्रा हैं। तो गाइस जो हमारे यहाँ है vst की ब्रा सबसे ज़्यादा चलती है। और जो ये सो टाइम की हैं, ये जब मैं पहले दिल्ली से सामान लाई थी तो वहाँ से ला रखी थी, नाइस ब्यूटी और सो टाइम की ब्रा सब वहाँ की हैं। और अब जो मैंने यहाँ से ले रखी हैं वो सारी vst की हैं। vst में मार्जिन भी अच्छा है और इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। तो अब जो भी मैं यहाँ से लेती हूँ तो सारी vst की लेती हूँ और इसको कस्टमर पसंद भी करते हैं।
तो गाइज़ मैंने जो भी अपनी शॉप में वैरायटी रखी है, मैं सारी आपको खोल के दिखा रही हूँ, इससे आपको काफ़ी नॉलेज मिल जाएगी। ये है सबसे हल्की रेंज की ब्रा। इसका जो कपड़ा है ये हौजरी में है और ये थोड़ा हल्का है, इसे मैं हंड्रेड रुपये सेल करती हूँ। इसके बाद आती है एक सौ पैंतीस रुपये वाली, ये प्रिंटेड भी है और इसका कपड़ा डबल में है और इसे मैं सेल करती हूँ एक सौ दस रुपये। और उसके बाद आती है इस टाइप की ब्रा, इसका एम आर पी एक सौ पचास रुपये है और ये भी हौजरी में ही है और ये काफ़ी चलता है, इसे कस्टमर काफ़ी पसंद करते हैं और इसका कपड़ा ना काफ़ी अच्छा है, तो इसको मैं सेल करती हूँ वन ट्वेंटी रुपये की। उसके बाद आती है ये वाली ब्रा और इसका डबल का कपड़ा है और इसका कपड़ा भी अच्छा है और इसका एम आर पी भी एक सौ पचपन रुपये है, इसे भी इसे भी मैं एक सौ बीस रुपये की ही सेल करती हूँ। तो गाइज उसके बाद आती है ये कॉटन वाली ब्रा। जैसे आप गर्मी आ रही हैं तो ये कॉटन वाली ब्रा ही सबसे ज़्यादा सेल होती है क्योंकि इससे गर्मी नहीं लगती है और ये पसीना भी सोख लेते हैं, तो ये वाली ब्रा काफ़ी चलती हैं। तो आपको गर्मियों में कॉटन की ब्रा ज़रूर रखनी चाहिए। और उसके बाद आती हैं ये इसी के ही अच्छे में है थोड़ा और कपड़ा हौजरी है इसका भी और इसकी क्वालिटी ना काफ़ी अच्छी है। इसका एम आर पी दो सौ पंद्रह रुपये है, मैं इसे एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे रुपये की सेल करती हूँ और इसका कपड़ा ना काफ़ी अच्छा है। और ये जो ब्रा है ना ये सेमलेस ब्रा है। कुछ लोग सेमलेस ब्रा भी मांगते हैं, जैसे इसमें है ये जोड़ आ जाता है तो ये किसी को अच्छा नहीं लगता, तो कुछ लोग ऐसे सेमलेस ब्रा भी मांगते हैं, तो आपको ऐसे सेमलेस ब्रा भी रखनी चाहिए। तो ये सब कुछ देख के आपको थोड़ी बहुत नॉलेज मिल गया होगा। हमें हौजरी और कॉटन दोनों मिक्स करके वैरायटी बनानी होती है, तो आपको कम रेंज से ज़्यादा रेंज तक सारे टाइप के इस टाइप से आप रख सकते हो अपनी शॉप में। और मेरे एरिया में ना बहुत महँगी ब्रा सेल नहीं होती है, मतलब दो सौ ढाई सौ रुपये तक ही सेल होती है, तो मैंने मैक्सिमम ढाई सौ तक ही ब्रा रखी हुई है और आप भी अपने एरिया के अकॉर्डिंग रख सकते हो। तो गाइज़ उसके बाद आती है पैडेड ब्रा। और पैडेड ब्रा दो टाइप के होते हैं, एक तो लाइट फॉर्म होता है इस टाइप का फॉर्म और एक होते हैं ये जो हैवी फॉर्म होते हैं और ये हार्ड होते हैं। और इसका M R P one twenty six रुपये है और मैं इसे सेल करती हूँ एक सौ दस रुपये या सौ रुपये। और ये फॉर्म ज़्यादा अच्छा नहीं होता है, लेकिन ये सस्ती वाली है तो कस्टमर इसे ले लेता है। और ये है अच्छे में पैडेड ब्रा और इसका फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है और ये ख़राब भी नहीं होती है जल्दी से। और ये vst कंपनी की है और इसका एम आर पी जो है, इसका एम आर पी तीन सौ तीस रुपये है और इसे मैं सेल करती हूँ ढाई सौ रुपये में। और इसमें आप देख सकते हो ये ट्रांसपेरेंट स्ट्रिप भी दे रखी है, तो ये ब्रा काफ़ी अच्छी है और ये थोड़ा हल्की में है, लेकिन हमें थोड़ा हल्का और अच्छा सारे टाइप के रखने पड़ते हैं। तो आप देख सकते हो इस टाइप से आप रख सकते हो, एक हल्के फॉर्म में रख लो सस्ती वाली और एक थोड़ा अच्छे फॉर्म में रख लो। ये थोड़ा महँगी वाली है, आप दो मतलब दो सौ तक या डेढ़ सौ तक भी रख सकते हो, उसमें भी हल्के फॉर्म वाली मिल जाती है। ये थोड़ा सेमलेस ब्रा भी है तो इसलिए भी ये महँगी है और लेकिन इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। तो इस टाइप से आप पैडेड ब्रा भी रखिए अपनी शॉप में, क्योंकि पैडेड ब्रा भी काफ़ी सेल होती हैं।
और जो ये फॉर्म वाली ब्रा हैं, ये twenty eight, thirty thirty two और थर्टी फोर तक ही आप ज़्यादा रखिए और थर्टी सिक्स का एक आध बॉक्स ला सकते हो। वैसे थर्टी फोर से ऊपर जो भी मतलब साइज़ होते हैं, उसमें ज़्यादा पैडेड ब्रा मांगते नहीं है, इसकी सेल बहुत कम होती है, ज़्यादा ये थर्टी टू, थर्टी फोर तक ही सेल होती है। तो आप भी इस टाइप से आप अपनी वैरायटी बना सकते हो। तो गाइज़ इसके बाद आती हैं स्पोर्ट्स ब्रा जो लड़कियां पहनती हैं और इसमें आप देख सकते हो ये बिना स्ट्रिप वाली भी हैं और इन्हें लड़कियां ही पहनती हैं ज़्यादातर। और इसमें सबसे सस्ती वाली ब्रा रखी है मैंने, ये हंड्रेड रुपये सेल होती है और इस टाइप की भी जो होती हैं चाइनीज़ टाइप की, ये भी हंड्रेड रुपये सेल होती है। और उसके बाद ये स्ट्रिप वाली हैं, ये vst कंपनी की है और इसका एमआरपी बॉक्स में दिए रहता है, इसमें नहीं दिए रहता है, तो इसको भी मैं हंड्रेड रुपये सेल करती हूँ। उसके बाद एक स्पोर्ट्स ब्रा इस टाइप की है, पूजा रागनी ब्रांड की है ये, और इसका कपड़ा ना काफ़ी अच्छा है, काफ़ी टाइम तक ये ख़राब नहीं होती है और कस्टमर भी शिकायत नहीं लाता है, तो थोड़े अच्छी वैरायटी की भी रखनी चाहिए हमें। और इसका M R P one sixty three रुपये है और इसे मैं वन फोर्टी या वन थर्टी रुपये सेल करती हूँ। और उसके बाद आती है इस टाइप की स्पोर्ट्स ब्रा और इसका M R P one eighty six रुपये है, इसको मैं एक सौ चालीस रुपये या एक सौ तीस रुपये सेल करती हूँ। जो vst कंपनी की ब्रा हैं, स्पोर्ट्स या नॉर्मल जो भी हैं, इनमें थोड़ा बहुत मार्जिन अच्छा मिल जाता है। वैसे तो गारमेंटों में मार्जिन अच्छा ही है। और
तो गाइस कुछ ब्रा मेरे पे टीनेजर की भी हैं, ये जो लोग मंगाते हैं मैं उन्हीं के लिए लाती हूँ, मतलब इसका मेरे पास ज़्यादा स्टॉक नहीं है। और जैसे ये कुछ bodycare की भी हैं, ये भी मतलब जो जो लोग मंगाते हैं मैं उनके लिए ले आती हूँ। वैसे मैंने अपनी शॉप में ये रखे हुए नहीं है।
तो गाइस ब्रा का पूरा collection हो गया है, लड़कियों मतलब स्पोर्ट्स ब्रा भी और नॉर्मल पैडेड सारे टाइप की ब्रा मैंने आपको दिखा दी हैं। और अब आती है पैंटियों की बारी की मैं किस किस टाइप की पैंटियाँ रखती हूँ। तो सबसे सस्ती वाली पैंटी है इस टाइप की, आप देख सकते हो इसका कपड़ा ना काफ़ी हल्का होता है और सबसे सस्ती वाली है, इसको मैं सेल करती हूँ फिफ्टी रुपये। और उसके बाद आती हैं इस टाइप के बॉक्सों में, जो ये सस्ती वाली पैंटियाँ होती हैं ये तो एक पॉलीथीन में पूरी पैक आती है एक दर्जन का। और, और जो अच्छी वाली पैंटियाँ होती हैं ये डी नाइस की है और काफ़ी अच्छी पैंटी है और ये ऐसे पैक आती हैं, तीन तीन का पैक, कोई तीन तीन भी ले लेता है और कोई सिंगल सिंगल भी लेता है। और ये पैंटी मैं सेल करती हूँ नब्बे रुपये की। और ये देखिए कुछ पैंटियाँ इस टाइप की हैं, ये पैंटियाँ मैं स्टार्टिंग दिल्ली से ही लाई थी और इसके पाँच मतलब बहुत सारे बॉक्स लाए थे, ये अब ये पूरे ख़त्म हो चुके हैं, सिर्फ एक ही कलर की यही वाली बची है। और इसका एमआरपी जो है वन थर्टी टू रुपये है, इसको मैं एक सौ दस रुपये या हंड्रेड रुपये तक सेल करती हूँ। और उसके बाद पैंटी में एक रखती हूँ मैं डिक्सी की, और इसकी पैंटियाँ ना थोड़ी कम रेंज की हैं तो ये भी अच्छी खासी सेल होती हैं, तो आप भी डिक्सी की पैंटियाँ रख सकते हो। जो और डिक्सी की ना पैकिंग इस टाइप से होती है और दस पैंटियों का एक बॉक्स आता है ये, और इसको मैं सेल करती हूँ जैसे सत्तर रुपये अस्सी रुपये इस टाइप से सेल करती हूँ इसको, डिक्सी की पैंटी को।
डिक्सी में जो है मार्जिन तो ज़्यादा नहीं है, लेकिन इसकी पैंटियाँ सही चलती हैं मतलब सेल ज़्यादा होती है। तो गाइस जो भी नॉर्मल पैंटियाँ हैं, ये मैंने आपको दिखा दी हैं इस टाइप से, और उसके बाद आती हैं ये ब्रांडेड पैंटियाँ, ये हैं बॉडी केयर की, और एक पैंटी का जो एमआरपी है वो वन थर्टी रुपये है। इसमें साइज़ के अकॉर्डिंग एमआरपी और कपड़े के अकॉर्डिंग सारी एमआरपी अलग अलग आती है। तो ये भी मैं अपनी शॉप में रखती हूँ, क्योंकि मेरे यहाँ बॉडी केयर की पैंटियाँ अच्छी खासी सेल होती हैं। वैसे तो इसमें मार्जिन ज़्यादा नहीं मिलता है, कंपनी की जो भी प्रोडक्ट होता है इनमें बहुत कम मार्जिन होता है, लेकिन सेल होते हैं, कस्टमर मांगते हैं तो हमें रखना पड़ता है। तो इसकी भी मैं सारे नंबर रखे रहती हूँ, इसमें small, large, XL, double XL जो भी होते हैं वो सारे रखे रहती हूँ, सारे बॉक्स। ये महँगी होती है तो इसका जैसे एक एक पैक भी लेके हम अपनी वैरायटी बना सकते हैं। वैसे तो जो अच्छे होलसेलर होते हैं वो सारे ऐसे ही करते हैं, जैसे स्मॉल का तीनों का एक पैक दे दिया, आप इस टाइप से वैरायटी बना सकते हो। स्मॉल का एक पैक ले लो, लार्ज, एक्सेल, डबल एक्सेल का एक बॉक्स बना लो स्टार्टिंग में, क्योंकि इतना सारा अमाउंट नहीं होता है।
तो गाइज मैं तो अपनी शॉप में बॉडी केयर की पैंटीज रखती हूँ, लेकिन आप अपने अकॉर्डिंग देखना, ये ज़रूरी नहीं है कि स्टार्टिंग में बहुत महंगे महंगी चीज़ें रख लो और फिर न, अब मतलब पहले अपना एरिया देख लेना कि वहाँ लोग मांग रहे हैं या नहीं मांग रहे। अगर नहीं मांग रहे तो आप, वैसे तो जो सबसे ज़्यादा सेल होती है वो पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, सौ रुपये तक ही सेल होती है, इसके ऊपर कम ही मांगते हैं। लेकिन कुछ कुछ लोग मांगते हैं, मेरी एरिया में चलता है तो इसलिए मैंने बॉडी केयर की पैंटियाँ रखी हैं। अगर आपकी एरिया में पहले देख लेना, अगर नहीं चलेगा तो मत रखना, क्योंकि ये कॉस्टली होती हैं। एक सौ तीस रुपये की एक ही पैंटी होती है, अगर हम डिस्काउंट भी देते हैं तो एक सौ बीस रुपये की एक बेचनी पड़ती है। तो इसमें हमें मिलता भी कुछ नहीं है ज़्यादा, दस बीस पच्चीस रुपये एक पैंटी में या दस पंद्रह रुपये ही मिल पाते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग देखना। लेकिन जो नॉर्मल पैंटियाँ हैं इसकी आप वैरायटी बना लेना, जैसे पचास रुपये, साठ रुपये, अस्सी रुपये, सौ रुपये तक की पैंटियाँ आप अपनी शॉप में ज़रूर रखना। और उसके बाद आती हैं लड़कियों की समीज़ें, तो ये भी अपनी शॉप में ज़रूर रखना, क्योंकि ये भी कस्टमर मांगता है। इसमें मीडियम, लार्ज और एक्सेल साइज़ की आप रख सकते हो, तो इस टाइप से ये भी ज़रूर रखना। ये सौ रुपये, एक सौ बीस रुपये इस टाइप से सेल होती हैं। ये अच्छी क्वालिटी की हैं, वैसे साठ रुपये, सत्तर रुपये तक की भी आती हैं, आप अपनी एरिया के अकॉर्डिंग रख सकते हैं।
तो गाइज़ यही था मेरा आज का वीडियो, और अगर आप गारमेंट रखने की सोच रहे हो तो ये वीडियो देख के आपको थोड़ी बहुत हेल्प ज़रूर मिल जाएगी। और आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ये भी ज़रूर बताना। तो गाइज़ जैसे मैंने आपको बॉडी केयर की पैंटियाँ वगैरह दिखाई, ये मेरी एरिया में चलते हैं तो इसलिए मैंने अपनी शॉप में रखे हैं। स्टार्टिंग अगर आप शॉप खोल रहे हो तो स्टार्टिंग में ये सब कुछ मत रखना, आप पहले देखना कि कस्टमर क्या मांग रहा है, अगर मांगने लगेंगे तो ही रखना, वरना ये कॉस्टली होते हैं तो इसमें ज़्यादा मार्जिन वगैरह भी नहीं मिलता है, इसलिए आप देख लेना अपने एरिया के अकॉर्डिंग। और कैसी लगी आपको वीडियो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। तो गाइज इसी के साथ मैं आज की वीडियो को एंड करती हूँ। I hope कि आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं मिलती हूँ कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक bye bye, take care, good night.